गोवा प्रजा ने अपनी आवाज उठाई और कुंकोलिम गाउं के लोगों ने 1583 में पुर्त गालियों के खिलाफ पहला विद्रोह किया जब प्रजा पर पुर्त गालियों के अत्याचारों की कोई सीमा नहीं रही विदेशी ताकतों को टक्कर देने मराठा समराज्य के कीरती स्तंब छत्रपती शिवाजी महराज स्वम आ पहुंचे चत्रपती शिवाजी महराज और चत्रपती संभाजी महराज की वीरता और युद कौशन ने पुर्त गालियों के फैलते समराजे को कोई में ना सिर्थ सिमित रखा और सांत ऐस्तरफोग और मुर्गाउं जैसे कई विशेश किले और गड़ भी अपने आधीन कर लिए ऐसी शौरे और कुशलता उनके वन्शजों ने भी दिखाई और पुर्त गालियों को सदैव चुनाती देते रहे पिंटो क्रांती, राने विद्रोह और भी कई परियास होते रहे जिन्होंने सदा ही पुर्त गालियों को अशांत ही रखा 1928 में गोवा राश्टेदा के जनक टीबी कुनहा ने गोवा कॉंगरिस कमीटी की स्थापना कर गोवा स्वतंतरता के लिए सत्य ग्रह का मार्ग खोला पुर्त गाली प्रधान मंत्री सालजार ने अपने निर्देशों एक्टो किलोनेल से गोवा की प्रजा की हर आजादी तबाह रखी थी बिना पुर्त गालीों की मनसूरी के कोई भी कारे करना दंडनी अपराद था ऐसे हालात में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने 18 जून 1946 को मटगावा खाड़े लोहिया मेदान में हजारों की संख्या में आए लोगों को संभोधित करने ही लगे थे कि पुलिस ने उनी गिरफ्तार कर लिया लेकिन यही उनकी सबसे बड़ी भूल बनी इस गिरफ्तारी ने सुलक्ती चिंगारी को ऐसी हवा दी जिसने पूरे गोवा में आजादी की ललक जला डाली जहां कई लोगों ने अहिंसा और सत्य ग्रह का रास्ता चुना वही आजाद गुमंतक दल के प्रभाकर सिनारी विश्वनाथ लवन्दे, प्रभाकर वैद्य, कुष्टोबादे साई, बारा राया मापारी जैसे युवाओं ने क्रांती कारी मार्ग चुना पुर्टगाली फॉज, पुलिस थानों, बैंको और कार खानों को अपना निशाना बनाया जिससे पुर्टगालियों को नुकसान तो हुआ ही, साथ ही उनका बल भी शीन होता रहा एक तरफ गोवा लिबरेशन आर्मी और आजाद गुमन तक दल जैसी संस्थाएं गोली बारूद से क्रांती कर रहे थे तो दूसरी तरफ हजारों लोगों ने गोवा की आजादी के लिए सत्य ग्रह का रास्ता चुना और 15 अगस्त 1955 को लोग गोवा में उमडने लगे अंदोलन रोकने के लिए पुर्टगालियों ने देखते ही गोली चलाने के संदेश तक दे डाले क्रांती कारियों ने एक जुट होकर पत्रा देवी में सत्य ग्रह धरना करने का नियोजन बनाया इस सत्य ग्रह में भारत के कई कोनों से लोग आये थे इसी सत्य ग्रह पर पंजाब के एक युवा करनेल सिंग बेनिपाल शहीद हो गए इस स्वतंतरता यग्य में कई गोवा के और देश के कई हुतात मावों ने और कई महनुभावों ने अपना योगदान दिया इसमें मोहन रानडे, जगननात राव जोशी और भी सहसरों नाम हैं महिलाओ ने भी भरपूर योगदान दिया इनमें शारदाताई सावाईकर, बच्सला कीर्तनी, प्रमिलाबाई जामबावी लिकर, सुधाताई जोशी और सहुधरा देवी प्रमुख नाम हैं एक और क्रांती चलती रही, दूसरी और भारतिय सरकार अंतराश्य स्तर पर गुआ के लिए आवाज उठाती रही पुर्तगाली सामराज्य की करूरता अंतराश्य एकबार में भी छपती रही, इससे पुर्तगालियों पर भारी दबाव पड़ा चारों ओर से हो रही उठल पुथल से पुर्तगाली बुखला उठे इसी बुखलाहट में नवंबर 1961 में पुर्तगालियों ने एक एक करके दो जहाजों को भारत सेना का समझ कर उन पर आकरमन कर दिया यहीं पुर्तगालियों की आखरी भूल साबित हुई अंततहा ततकालिन रक्षा मंत्री शिरीवीके कृष्ण मैनन के आदेश पर ओपरेशन विजे नियोजित किया गया 17 दिसंबर को गोवा पर भारतिय सेना ने कूच किया जल सेना ने गोवा को घेर रखा था हवाई सेना काल की तरहां गोवा के आकाश में मंडरा रही थी अपने आपको बचाने के लिए पुर्तगालियों ने गोवा के सारे सितू जला डाले परंथ भारतिय सेना ने गोवा पर वर्चस स्थापित कर पुर्तगालियों से घुटने टिकवा दिये आखिरकार गोवा आजाद था और इस प्रकार 19 दिसंबर 1961 को गोवा भारत का अटूट अंग बना धन्य है भारत और गोवा के स्वतंत्रता सेनानी, धन्य है भारत के सैने आज इनके ही शौर्य का फल है जो गोवा के स्वत्चंद बातावरण में लोग अपने जीवन का आनंद ले सकते हैं जै हिंद, जै गोवा